हमने काफी वीडियो में आपको 3 किलो वोट के सोलर सिस्टम के प्राइस के बारे में बताया है कि कितने रुपे में आप लगा सकते हैं या उसके उपर क्या-क्या लोड आप चला सकते हैं Mostlly घरों में जो 3 किलो वोट का सोलर सिस्टम लगता है वो heavy load चलाने के लिए लगता है या जहां पर बिजली का कोई भी connection नहीं है तो वहां पर आपको रात के समय में भी backup चाहिए इसलिए इतने बड़े system का उप्योग किया जाता है लेकिन actual में ये कितनी power generate कर सकता है इसका किसी को नहीं पता होता है कई लोग खरेदें से पहले सोचते हैं कि क्या इससे हमारा काम चल जा गया या नहीं तो आज की इस वीडियो में यही हम clear करने वाले हैं आपको बताएंगे कि 3 किलो वोट का जो solar system आप लगाते हैं उसमें आपको एक दिन के अंदर कितनी power generation देखने को मिलेगी तो अगर आपके लिए वो power generation प्रयाप्त है देन आप 3 किलो वोट का solar system अपने लिए लगा सकते हैं तो चलिए सबसे पहले हम बात करने वाले हैं हमारे 3 किलो वोट के solar system के बारे में तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 375 वोट के 9 panel हमने यहाँ पर लगाए है 3-3 panel को series किया है और 3-3 का set बनाकर फिर parallel उनको लगा दिया है और इसके लिए हमने यूज किया है आसा पाउर कंपनी का neon 80 MPPT technology का solar charge controller तो यहाँ पर जो हमारे panel की technology है वो monopark है और जो हमारा controller है MPPT है इसका benefit क्या होगा यह मैं आपको बाद में बताऊंगा तो यहाँ पर अभी सुबह के 7 बजे है तो यहाँ पर आप controller पर देखेंगे कि जो power generation है वो 0.1 यानि कि अभी तक एक unit का दस्वा हिसा ही power generate हुई है क्योंकि अभी सुबह के 7 बजे है तो जो धूप है वो अभी directly solar panel पर नहीं आ रही है side से ही थोड़ी थोड़ी धूप इसके उपर आ रही है इसलिए काफी कम generation यहाँ पर आप आप देखने को मिल रही है और यह units है जो कि controller ने अभी तक बनाई है जो कि 308.8 है यानि कि जब से इस controller को own किया गया है तब से अभी तक इसने 358 unit बना दिये है इस controller की एक कमी है कि अगर हम इसे बंद करके दुबारा शरू करते हैं तो जितना भी हमारा पहले वाले record है कितनी unit बनी है वो zero हो जाता है और यह zero से start हो जाता है और यहाँ पर आप जो charging ampere देख रहे हैं वो 37 ampere है तो सुबह का time देखते हुए काफी सही हमें यहाँ पर ampere मिल रहे है जैसे जैसे धूब बड़ेगी वैसे वैसे यह ampere बड़ेंगे और वैसे ही हम time to time आपको अलग-अलग समय पर दिखाएंगे कि किस time कितनी power generation panel से मिल रही है तो अभी जूबह के 7 बजए हमें 7 ampere मिल रहे है तो next देखते हैं कि कितनी बजए कितनी power हमें मिलेगी तो अभी 9 बज़कर 24 minute हो गए है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 31.5 ampere अभी हमें solar panel से मिल रहे है और battery की जो voltage है वो 15.8 है यानि कि अभी हमारी battery full charge नहीं हुई है और solar panel से हमें 102 volt मिल रहे है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 9.5 बजए ही आपको काफी अच्छी power solar panel से मिलनी सरू हो जाती है तो चलिए next देखते हैं कि कितनी बजए कितनी power और हमें मिलेगी तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बज़ कर 40 मिनिट होए है और यहाँ पर units आप देख सकते हैं कि 11.5 units इसने अभी तक बना दिये है और total unit आपने देखे थे जो 358.8 थे वो अब 370 हो गए है हमारी battery यह 43.2 ampere से charge हो रही है तो जो solar panel है वो almost अपनी peak के उपर वरक कर रहे हैं हालांकि थोड़ा सा और भी यह ज़्यादा ampere symmetry को charge कर सकता है यह totally weather condition के उपर ही depend होता है कि कितनी generation हमें solar panel से मिलेगी लेकिन अभी जो generation solar panel से मिल रही है वो लगबग peak के करीब है तो चलिए next देखते हैं कितने बजे हमें कितनी power मिलेगी अभी स्याम के लगबग 4 बज चुके है और यहाँ पर हमें solar panel से 26 ampere अभी भी मिल रहे है तो यहाँ पर अभी भी हमें स्याम के 4 बजे 26 ampere power supply मिल रही है हमारे panel से अभी धीरे धीरे जो generation है वो कम होनी शरू हो जाएगी जैसा कि आपने देखा था सुबह 7 बजे 7 ampere था तो उसके बाद में बढ़ गए थे 9 बजे के करीब फिर 2 बजे के करीब और जादा हो गए थे ऐसे ही अब वापिस कम हो जाएंगे और लाश्ट में हम आपको बताएंगे कि total कितनी generation हुई है तो अभी स्याम के 6 बज चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो total units हैं वो 17.2 है तो इसका मतलब 17 units इसे ने बना दिये हैं और total units यहाँ पर 306 हो गए हैं और यहाँ पर 3.3 Ampere से अभी भी हमारी battery हो रही है और यहाँ पर आप देखेंगे कि बार की तरफ धूप आपको बिल्कुल कम दिखाई देगी और सुरज अभी दूबने वाला है तो देख सकते हैं बहुत कम दूप में भी यह बिजली बना रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शाम के समय जब सुरज डूबने वाला होता है 6 बजे करीब तब भी हमें वहाँ पर लगबग 3 Ampere की Power Generation देखने को मिल रही थी इसका सबसे बड़ा कारण है हमारे Monopract Technology के Solar Panel और MPPT Technology का Solar Charge Controller तो Monopract Technology के Panel और MPPT Technology का Controller लगाने से हमें अपने सिस्टम के अंदर Maximum Efficiency मिलती है और कम से कम दूप में भी अच्छी Power Generation देखने को मिल जाती है तो यहाँ पर आपने देखा कि जो हमारा Solar System है वो लगभग 17 यूनिट बिजली जनरेट कर सकता है 3 किलो वोट का सिस्टम यह जो जनरेशन है वो अलगर चीजों पर Depend करेगी अगर कहीं फर Polypanel लगाए गए है तो क्या पता हमाँ पर थोड़ी generation कम हो जाएं PWM Technology का Inverter या controller है तो वहाँ पर भी जो जनरेशन वो कम हो जाएगी लेकिन अगर आपके पास Monopract Technology के पैनल है और लोड को calculate कर सकते हैं या units को check कर सकते हैं आपके meter के ऊपर जाकर आप देख सकते हैं कि अभी कितना है दूसरी दिन उसी time जाकर आप देखें कि दूसरी दिन कितना है तो उससे आपको अंदाज हो जाएगा कि एक दिन में कितनी पावर कंजब्शन आपकी होती है तो उमीद है आपको आपके स्वाल का जवाब मिल गया होगा कि तीन किलो वोट का solar system कितनी विजली एक दिन में बनाता है तो आज किसी वीडियो में इतना ही अगर इसकी वार में अभी भी आपका कोई सवाल इस जवाब हो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बाल इतन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहें धन्यवाद